दोसों अगर आपसे कोई पूछे कि online पैसे कमाने का जो सबसे best तरीका है वो क्या होने वल है तो आपका क्या जवाब आता है उसमें आपका जवाब आता है दोसों एक तरीका है कि आप YouTube के ओपर अपना चैनल बना लो, वीडियो अपलोड करो और वहां से पैसे कमा सकते हो Facebook से वीडियो को copy paste करो और दूसरे चैनल बनाके वहाँ पर upload करो और वहाँ से भी पैसा आप कमा सकते हो लेकिन दोस्तों अगर मैं आपको बोलूँ कि यह जो सारे तरीके है ना यह सारे तरीकों पर आज इतना ज्यादा competition हो चुका है आज इनसे पैसे कमाना आसान नहीं रह गय है आज भी लेकिन difficult हो चुका है और बहुत ज़दा competition हो चुका है अब आप पूचेंगे कि दोस्तों ऐसे कौन चे तरीके है जिन में competition नहीं है तो मैं आपको बताना चाहता हूँ दोस्तों आज कि इस वीडियो में ऐसे 5 जबर्दस्त तरीके जिन के बारे में 90% लोग दोस् कमा सकते हैं जो आज इस फीडियो में मैं आपको पांच तरीके बताऊंगा ना उसमें ना तो आपको यूट्यूब पे वीडियो डालना है ना आपको आफलेट मार्केटिंग करनी है ना आपको ब्लॉगिंग स्टार्ट करनी है और ना दोस्तों आपको कोई copy paste का का काम करन मतलब एक बार आप setup कर लो तरीका फिर आपको lifetime यहां से कमाई होती रहेगी और अगर आप एक student है आप एक housewife है अगर आप कोई person है तो आप सभी इन पांचों तरीकों पे काम कर सकते हो और definitely आप यहां से पैसे कमा सकते हैं आप देखें दोस्तों पांच ऐसे कौनचे तरीक expert हूँ अगर आप मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं मेरे साथ connect होना चाहते हैं आप भी live में कुछ अच्छा करना चाहते हैं तो आप इस चैनल को subscribe करके जाना bell icon button प्रेस करना और शाथी साथ दोस्तों इस वीडियो को like और अपनी दोस्तों के साथ share जरूर कर देना share जरूर क पड़े ना आपको blogging करनी पड़े ना आपको affiliate marketing करनी पड़े तो आप क्या करशकती हो पैसे कमाने के लिए आप टूल website को बना सकते हो और टूल website पे आप एक-दो मैंने SU का काम करके यहां पर ट्राफिक ला सकते हो और फिर उसके बाद यहां पर आप पैसे कमाना start कर शकते देखें मैं आपको कुछ ऐसे tool websites के ideas भी दे देता हूँ जिन पर आप काम कर सकते हैं जैसे मैं आपको बोलू दोस्तो आप आजकल SEO के बहुत ज़्यादा requirement आ रही है तो आप SEO tool website को बना सकते हो आप यहाँ पर क्या कर सकते हो कुछ keywords related जो websites होती है tool website उनको बना सकते हो आप यहाँ पर दोस्तों क्या कर सकते हो कुछ title या फिर description या फिर दोस्तों टैक्स related आजकल tool website की बहुत ज़्यादा requirement है तो आप उनको बना सकते हो इसके अलावा देखें दोस्तों आप जिसे photo editing websites को बना सकते हो आप video editing websites को बना सकते हो इसके अलावा आप image websites को भी बना सकते हो तो काफी सारी tool websites होती है आप इन tool websites को बना सकते हैं और मैं आपको एक और बात बताना चाहता हूँ इस website इन websites के बारे में देखें इन websites के जो keywords होते है इन पे लाकों का millions का traffic होता है और अगर आपकी एक बार website google में number one position पे third position पे उससे नीचे भी rank कर गई ना मतलब 4-5 number पे भी rank कर गई तो आपको कम से कम मान के चलो आपको 1-2 लाग का traffic आराम से मिल जाएगा और अगर 1-2 लाग का traffic मिल गया तो आप उसके बाद यहाँ पे adsense को apply कर सकते हो और adsense को apply करके मान के चलो आप average यहाँ से आराम से 100 डॉलर से लेके 500 डॉलर तक का आराम से payment उठा सकते हैं महीने का यहाँ कि average अगर आप लेके चलोगे 8-40,000 रुपे आप एक tool website से minimum कमा सकते हो अगर आपके पास कम से कम traffic आता है अगला कौंचा तरीका है दोस्तों वो भी बहुत जबरदस्त होने वाला है और यह दोस्तों आपके लिए pdf website देखें दोस्तों अगर आप internet का इस्तमाल करते ह कभी ना कभी आपको ऐसे requirement आई होगी जिसमें आपने pdf websites के बारे में search किया होगा pdf website के बारे में या फिर दोस्तों आपने image to pdf, microsoft to pdf, excel to pdf कुछ ना कुछ तो आपने कभी ना कभी search किया होगा अब मैं अगर आपको बोरू दोस्तों तो आप एक pdf website को design कर सकते हो और pdf websites को बना के आप इस website से भी बहुत अच्छा पैसा कमा सकते हो देखें आपको मैं कुछ ideas देता हूँ जिससे आप idea लगा सकते हो जिससे आपने कभी भी यहां पर जैसे image to pdf आपने search किया होगा image to pdf इसके लाओ देखें आपने किया होगा जैसे excel to pdf ठीक है excel to pdf ठीक है या फ अभी google पे search किया होगा तो ऐसी आपको बहुत सारी websites मिलेंगी अभी इंटरनेट पे काफी सारी websites आ रखी हैं वेकिन बहुत ज़्यादा websites नहीं है तो आप क्या कर सकते हो दोस्तों आप एक ऐसी website को design कर सकते हो जहां पे आप लोगों को pdf making related service offer कर सकते हैं और आप यकीन मानि दोस्तों इस website पे बहुत ज़्यादा competition भी नहीं है और बहुत ज़्यादा इसका search volume है मतलब काफी ज़्यादा इसके बारे में search होते हैं google पे और अगर आप ऐसी website बना लेते हैं तो मैं आपको बता दू average आप यहां से भी कम से कम 100$ से लेके आप 500$ तक आराम से निकाल लोग और उसके बाद आप ऐसी website बना के 100$ से लेके 500$ average 8-40,000 रुपे हर मेने कमा सकते हैं चले दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ अगला तरीका और यह हमारा तीसरा तरीका देखें तीसरा तरीका कौनचा है तीसरा तरीका दोस्तों आपके पास micro blog या फिर आप बोल सकते हैं तरीका है, आप दोनों options यहां पर use कर सकते हैं देके micro niche blogs पता है क्या होते हैं कि एक page का blog होता है न उसको बोलते हैं जा फिर आप कोई पी ऐसी चीज सर्च करी होगी तो आपने देखा होगा कि वहाँ पे एक page की website आपको मिलती है उस website को क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं वो दोस्तो one page blog या फिर दोस्तो micro niche blog लोग क्या करते हैं दोस्तो कुछ ऐसे keywords पे micro niche blog को setup करते हैं जिन keywords पे भर-भर के traffic आता है जैसे मैं आपको example देता हूँ जिसे kindmaster का अपने नाम सुना है kindmaster दोस्तो क्या है? एक APK जहाँ पे आप क्या कर सकते हो? आप image प्लस आप videos को edit कर सकते हो ये एक ऐसा application है दोस्तो जिस पे लाखो का traffic आता है और अगर आप Google में search करोगे कभी kindmaster APK तो आपको वहाँ पे देखे one page के blog मिल जाएंगे देखने को जिसमें आप इसका जो mode APK है न वो download कर सकते हैं ठेक है? और उसको बोलते है one page blog या फिर दोस्तो micro niche blog आप भी दोस्तो ऐसे कुछ keywords पे काम कर सकते हो और अपना एक one page का blog बना सकते हो अगर आप मुझे बोलोगे न कि इस पे एक video बना दो अलग से तो मैं आपके लिए video भी बना दूँगा ठेक है? और आपको इसके बारे में complete जानकारी देदूँगा कि keyword कैसे research करना है micro niche blog कैसे बनाना है और सारी जानकारी में आपको उससे related देदूँगा तो आप भी अपने micro niche blog setup कर सकते हो इसमें competition भी बहुत ज़्यदा कम है keywords भी हजारों है और लाखों का इसमें आपको competition मिलेगा और उसके बाद अगर आपके पास traffic आया है ना तो traffic आने के बाद आपको क्या करना है? adsense से apply लेना है 100% reply के आपको apply मिल जाएगा कोई problem नहीं होगी और उसके बाद इससे भी आप average minimum लेके चल सकते हो 300 डॉलर पर मन यानि 27,000 रुपए के something average आपको monthly income यहां से आने लग जाएगी आप सोच रहोंगे 27,000 रुपए तो कम है अरे यार एक ब्लॉक का बता रहा हूँ multiple blocks बना लो एक website 25,000 रुपए महिना भी दे रही है चार website भी बना लिए SEO का काम कर लिया और definitely rank हो गई ना तो हर मेने कितना हो गया एक लाक रुपए हर मेने घर बेटे एक लाक रुपए तो बहुत ज़दा amount हो जाता एक लाक रुपए इंडियन government के employees की salary नहीं आती इतनी तो ठीक है अगला तरीका कौन सा दोस्तो अगला तरीका है दोस्तो आपके पास एक और यह है हमारा number 4 इसको बोलते हैं दोस्तो print on demand देखें दोस्तो print on demand एक ऐसा business है यह एक ऐसा तरीका है पैसे कमाने का जिसके बारे में भी इंडिया में तो बहुत कम लोग जानते हैं इंडिया में आप इस business को मत करो मैं तो आपको यही बोलूगा सबसे पहले लेकिन अगर आप इसको international करोगे न तो आपको पैसा ही पैसा मिलेगा अगर मैं बात करो दोस्तों print on demand business होता क्या और इससे पैसे कैसे आते हैं और इसमें competition क्यों नहीं है तो देखें दोस्तों मैं आपको बताना चाता हूँ सबसे पहले तो print on demand business का मतलब होता है जिससे आपने कोई भी t-shirt पैंड रखी है उस t-shirt पे मानलों कोई भी text लिखा हूँ है किसी company का logo लिखा हूँ किसी star का photo लगा हूँ है तो वो star का photo आया कहां से वो star का photo तब ही आगा जब उस पे कोई print करेगा तो आप उसी से समझ लो ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं जो printing की service offer करते हैं मतलब t-shirts पे आप कोई भी print करवा सकते हो logo, photo, text कुछ भी तो आप क्या कर सकते हो दोस्तों ऐसे बहुत सारे market में लोग भरे पड़े हैं जिनको print on demand related t-shirts चाहिए मतलब custom t-shirts चाहिए custom shirts चाहिए, custom products चाहिए तो आप क्या कर सकते हो एक print on demand का जो business है ना वो setup कर सकते हो और इसमें आप जैसे मानलो t-shirt होती है आप एक t-shirt बैश सकते हो आप एक cert बैश सकते हो आप home से related जो product होते हो वो बैश सकते हो आप garden से related जो product होते हो बैश सकते हो आपके पास multiple options होते हैं यहाँ पे product बैशने के और पैसे कमाने के और platform भी अच्छा है platform दोस्तों होता है आपके पास printify और दूसरे दोस्तों आपके पास shopify आप इस दोनो जो platform है उनको आप एक दूसरे के साथ connect कर लो और आप इन दोनो जो platform है उनसे ही अपना print on demand business गर बेटे setup करके आप इसको शुरू कर सकते हैं और print on demand business से अगर मैं average आपकी बात करो earning की तो daily आप यहाँ पर मान के चलो 100 डॉलर कमा सकते हो मतलब महीने का 3000 डॉलर आराम से हो जाएगा मतलब 2 डायलाक रुपे महीने के हो गए ठीक है आप आराम से 2 डायलाक रुपे महीने के कमा सकते हो अब इंडिया में तो मत करना मैं आपको यही बोलूँगा इंडिया का मतलब cross आप कर रहो USA में, Canada में या फिर Australia में अलगले countries में जो rich countries होती है वहाँ पर यह business सलता है बहुत अच्छा चले दोस्तो अब मैं आपको बतातेता हूँ एक और तरीका जो यह हमारा last तरीका है और यह तरीका हमारा number 5 देखें यह काफी most popular तरीका है जिस पे बिलकुल competition नहीं है अगर आप बात करें इसकी तो यहाँ पे 0 competition आपको मिलेगा 0% competition मतलब लोग इसके बारे में नहीं जानते और इसको बोलते हैं आप calculator website देखें आप मालीजर normal mobile phone होता है ना mobile phone में आपके पास calculator होता है आप देखे calculator होता है उसके अंदर आप बहुत सारी चीज़े calculate कर सकते हो लेकिन आपको calculate करने के लिए सबसे जरूरी है आपको formula आने चाहिए अगर आपको formula नहीं आता ना तो फिर calculate आपके किसी काम का नहीं है जिससे मालीजर EMI होता है ना EMI का formula क्या होता है वो आता है या नहीं आता है वो बहुत जएदा मुस्किल है इसके बाद दोस्तों ऐसा formula होता है जैसी health related बहुत सारे देखे लोगों न क्या कर रखा है लोगों ने कुछ ऐसे calculators को बना रखा है जिस calculator के पीछे ही वो formula include होता है जिसे मैं आपको बताऊं जैसे यहाँ पे माल लीजे कोई EMI भरनी है आपको bank की जैसे आपको माल लो कोई EMI भरनी है तो आप क्या करते हो आप गूगल पे जाते हो और यहाँ पे आप टाइप करते हो EMI calculator और आपके सामने EMI का calculator आ जाता होगा उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे कोई भी health related जैसे माल लीजिए आपको search करना BMI जैसे BMI बी एम आई बी एम आई calculator यह health related होता है तो यहाँ पे आपको Google पे बहुत सारे BMI calculators मिल जाएंगे और उन calculators पे आप BMI को calculate कर सकते हो इसे अलावा आप यहाँ पे जैसे calories आप search करना चाहरे हो यह फिर दोस्तों आप loan को calculate करना चाहरे हो तो आप Google पे जाते हो और search करते होंगे सभी calculators को और आप वहाँ पे देखते होंगे आपके पास यहाँ पे बर-बर के लाखो का traffic होता है लेकिन अगर आप Google पे जाके देखोगे ना तो calculate website आपको मिलेगी ज़्यादा से ज़्यादा तीन या फिर दोस्तों आपको मिल जाएगी चार मतलब तीन चार website ही अल्रेडी बनी हुए Google पे इसके अलावा website शाही नहीं और traffic कितना है traffic है एक keyword पे 10 लाख 20 लाख 50 लाख तक का यहाँ पे traffic होता है एक website पे एक keyword पे तो आप यह चीज़ कर सकते हो आप भी अपने calculator website launch कर दो और calculator website के अंदर आप एक ऐसे calculator को launch करो जिस पे traffic भी आ रहा है और वहाँ पे competition भी zero है तो आप उस calculator को market में launch कर सकते हो और उसके बाद आप 2-3 मेने उस पे SU का काम कर लो definitely website Google में rank करेगी और Google में website rank करेगी तो आपको adsense मिल जाएगा और adsense मिला तो भीया आपकी यहाँ पे चांदी चांदी होने वाली है आप आराम से minimum 100$ से लेके 500$ यहाँ पे भी कमा सकते है मतलब महीने का कितना हो गया महीने का हो गया 8000 से लेके 40,000 रुपै महीना और मैंने आपको पहले ही बोला था यहाँ पे competition ही नहीं तो Google में rank करना तो बड़ी बात यहाँ पे है नहीं क्योंकि competition है नहीं 2-3 websites आपको मिलेगी वहाँ पे आपको rank करवान आसान हो जाएगा एक calculator पे काम कर लो उसमें ही आपका काम हो जाएगा 400-500 डॉलर कहीं नहीं जाएंगे ठीक है तो देखें दोस्तों आज का एक complete वीडियो था अगर आप मेरे साथ जुड़ना चाते है डिजिल मार्कटिंग शिखना चाते है आप डिजिल मार्कटिंग में करेर बनाना जाओ चल को सब्सक्राइब करो बैल अकर बटन प्रेस करो और अच्छा लग रहा वीडियो तो वीडियो को लाइक और अपनी दोस्तों के साथ शेर भी जरूर कर दो तो चलिए दोस्तों आज की से वीडियो में बस इतना ही वीडियो को पूरा देखने के लिए मुझे और मेरे चल को सपोर्ट और सब्सक्राइब करने के लिए आप सब भी मेरे पहरे पहरे दोस्तों का मेरे दिल से बहुत बहुत धनेवाद